हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और हम बात करेंगे इस Video में Arkade Developers IPO के बारे में। सो दोस्तों, Arkade Developers IPO का थर्ड डे था, हम दोनों IPO की बात करेंगे, Northern Arc के बारे में भी। तो देखिए थर्ड डे था और अब एक दिन और बचा हुआ है सितंबर 19, that is fourth day. ज़रूर दोस्तों चार दिन के इशू है, आपको मैंने पहले ही बता दिया था क्यों था, उसके पीछे का रीज़न आपको सब कुछ बता दिया था। दस रुपये की दोस्तों इसकी फेस वैल्यू है, करीबन 121 से 128 का प्राइस बैंड है, 110 शेयर का लॉट साइज़ है, 410 करोड़ का इशू यानी काफ़ी छोटा इशू है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू आपको देखने को मिलेगा। बीएसई एनएसई दोनों पर आपको लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। फ्रेंड्स, अगर शुरुआत के दो दिनों में देखा जाए तो क्यूआईबी की तरफ से ज़रूर पैसा नहीं आया, जो ऑब्वियस सी बात है, सारे इशू में नहीं आया, लेकिन एच एन आई कैटेगरी करीबन 30 गुना सब्सक्राइब हो गई, रिटेल 21 टाइम्स, तो टोटल मिलाकर 17 टाइम्स ये इशू हमको सिर्फ दो दिनों में ही सब्सक्राइब होता हुआ दिख गया, राइट। अगर दो दिनों में इशू इतना सब्सक्राइब होता है तो ये अपने आप में आप समझ सकते हैं कि इशू को अच्छा Subscription मिल रहा है, because पहले दिन 6 गुना है तो दूसरे दिन 17 गुना है, राइट। आप समझ सकते हैं कि मोर देन डबल पैसा हमको आता हुआ दिखा है सेकेंड डे के अंदर। लेकिन थर्ड डे किस तरीके का रहा, चलिए अब इसके ऊपर बात करते हैं। So friends, third day Q I B category अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली अभी भी ज़्यादा नहीं भरी है। Sixty three lakh seventy five thousand share offer किए गए थे, जिसके सामने अभी forty one lakh thirty six thousand four hundred forty shares के लिए एप्लीकेशन आई है। कुल मिलाकर 52.95 करोड़ के आसपास दोस्तों अभी तक इस इशू में क्यू आई बीज़ ने पैसा लगाया है। बट मैं आपको ये कह सकता हूँ कि लास्ट डे क्यू आई बीज़ की तरफ से पैसा आएगा, कितना आएगा ये देखने वाली बात है। मेरी एक्सपेक्टेशंस क्या है कि मुझे लगता है देखिए 100 गुना यहाँ पर क्यू आई बीज़ इसको सब्सक्राइब करते हुए दिखेंगे, ये मेरी एक्सपेक्टेशंस पूरी है। हो सकता है कि इससे ज़्यादा ही आए, बट 100 टाइम्स तो मेरे हिसाब से क्यू आई बी इस इशू को भरने वाले हैं। Then H N I category या फिर नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स वाली कैटेगरी जो अभी तक 62 टाइम सब्सक्राइब हो चुकी है, यानी आप कह सकते हैं आज काफ़ी शानदार पैसा बेसिकली आता हुआ दिखा है। करीबन 3819 करोड़ रुपीज़ जो है वो बेसिकली टोटल अगर आप देखेंगे तो एच एन आई की तरफ से अभी तक इस इशू में ओवरऑल आ चुका है, जिसमें जो बिग एच एन आई कैटेगरी है वो 51.98 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हुई है, मतलब कितना thirty one lakh eighty seven thousand share offer किए गए थे, जिसके में अभी तक 16 करोड़ 57 लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ चुकी है। कुल मिलाकर दोस्तों 2120 करोड़ रुपीस जो है वो अभी तक हमको बिग एन आई एस की तरफ से आता हुआ दिखा है। ये बात ध्यान रखिएगा, अभी जितना सब्सक्राइब हुई है उसमें अगर हम 52 को ले लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि अभी दोस्तों बिग एच एन आई के अंदर क्लोज टू 10 या फिर 11 के आसपास में एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिल रहा है। बट ऑब्वियस बात है कल और पैसा आता हुआ दिखेगा। मेरे हिसाब से big H N I category will subscribe around 75 times, ये मेरी एक्सपेक्टेशन है कि 75 से नाइन, अ, एटी टाइम्स या फिर 85 टाइम्स कह सकता हूँ मेजरली मुझे सब्सक्राइब होती हुई दिखती है। यानी ये हो सकता है कि दोस्तों इसके अंदर चांसेस जो है वो आपके 15 या फिर 17 में से एक बनते हुए नजर आए। बट जो स्मॉल एच एन आई कैटेगरी है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ती हुई नजर आ रही है। 83.28 टाइम्स अभी तक दोस्तों स्मॉल एच एन आई कैटेगरी सब्सक्राइब हो चुकी है। करीबन fifteen lakh ninety three thousand share offer किए गए थे, जिसके सामने 13 करोड़ 27 लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ चुकी है। ऑलमोस्ट 1700 करोड़ रुपए जो है वो हमको अभी तक स्मॉल एच एन आई की तरफ से आते हुए दिखे, यानी स्मॉल एच एन आई कैटेगरी भी आप कह सकते हैं काफ़ी शानदार तरीके से सब्सक्राइब होती हुई दिख रही है।
देन दोस्तों आ, कितना सब्सक्राइब हो सकती है स्मॉल चैनल कैटेगरी, यहाँ से दोस्तों ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं 25 से 30 गुना तक और पैसा आ सकता है, यानी ये चांसेस है कि ये भी 100 गुना के पार जाती हुई दिख जाए, क्योंकि आखिरी दिन है इसलिए मैं आप बात कर रहा हूँ, राइट। देन रिटेल कैटेगरी आती है जो करीबन 35.73 टाइम्स तक सब्सक्राइब हुई है। कुल मिलाकर 1 करोड़ 11 लाख शेयर्स ऑफर किए गए तो 39 करोड़ 85 लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ गई। 5000 करोड़ रुपए दोस्तों यहाँ पर रिटेल की तरफ से आ गई। ये अपने आप में हम कह सकते हैं एक्सपेक्टेशन से काफ़ी ज़्यादा है। रिटेल कितना सब्सक्राइब हो सकता है, आई थिंक यहाँ से 7 से 8 गुना मोस्ट मुझे लगता है इतना सब्सक्राइब हो जाएगा। कुल मिलाकर 31 टाइम्स के आसपास दोस्तों ये इशू सब्सक्राइब हो चुका है। करीबन 9045 करोड़ रुपीज़ जो है वो इस इशू में अभी तक आते हुए दिखे, यानी कंपनी को ओवरऑल जो Subscription मिलता हुआ दिखा है वो अपने आप में दोस्तों शानदार है, ख़राब नहीं है, शानदार है। और कल कितना पैसा और आएगा ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि आखिरी दिन है तो क्यू आई बी की तरफ से पैसा आएगा, H N I full force में लगाएंगे, रिटेल फुल फोर्स में लगाएंगे, तो नो डाउट ये इशू अच्छा सब्सक्राइब होता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि 100 गुना ये इशू सब्सक्राइब होता हुआ दिख जाए। बाकी अगर ग्रे मार्केट के बारे में बात करते हैं तो देखिए ग्रे मार्केट करीबन 66.41% के आसपास करंटली चलती हुई दिख रही है। 85 रुपीज़ के आसपास अभी करंट ग्रे मार्केट है। नो डाउट ग्रे मार्केट में एक आध रुपये की गिरावट है, बट कोई खास डिफरेंस अभी आपको Arkade Developers में देखने को नहीं मिल रहा है। अब आ जाते हैं दोस्तों दूसरे IPO पे, जो है दोस्तों Northern Arc Capital। ये इशू भी ओपन हो चुका है और ये इशू का बस पता है आपको आखिरी दिन है कल, राइट। सो अब इसकी भी एंडिंग नियर है, थर्ड डे था आज, थर्ड डे कंप्लीट हो चुका है। 249 से 263 का प्राइस बैंड है, ये बात ध्यान रखिएगा। 263 पे ही आपको याद रखना है कि IPO में अप्लाई करना है। 57 शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर दोस्तों 777 करोड़ का इशू है, इसमें से 500 करोड़ का है फ्रेश इशू और तो रिमेनिंग है ऑफर फॉर सेल 277 करोड़ का। 24 रुपीज़ का डिस्काउंट है, कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए रखा है और B S E N S E दोनों पर लिस्ट होगा। जो शुरुआत के दो दिनों में ये इशू सब्सक्राइब हुआ था, क्यू आई बी की तरफ से पैसा इसमें भी नहीं आया, बट एच एन आई कैटेगरी करीबन 22 गुना भर गई थी, रिटेल कैटेगरी 11.32 टाइम्स, तो कुल मिलाकर दो दिनों में ये इशू 10.61 टाइम्स सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया था। यानी इशू को जो Subscription मिलता हुआ दिख रहा था वो डेफिनेटली दोस्तों काफ़ी शानदार था और लगातार यहाँ पर आपको Subscription बढ़ता हुआ ही दिखा था, क्योंकि फर्स्ट डे 3 टाइम्स तो सेकंड डे ऑलमोस्ट दोस्तों 10 टाइम्स, राइट। तो 3 का डबल तो 6 ही होता है, ये 9 टाइम्स को भी क्रॉस कर गया था। आप समझ सकते हैं कि कितना शानदार सब्सक्राइब हुआ था। बट आज थर्ड डे कैसा रहा ये देखते हैं। सो फ्रेंड्स क्यूआईबी पोर्शन करीबन 32% के आसपास सब्सक्राइब होता हुआ दिखा है। करीबन 48 करोड़ रुपीस अभी तक क्यूआईबी ने लगाए नहीं। यहाँ पर अभी भी क्यूआईबी का पैसा नहीं आया है, बट क्यूआईबी का पैसा जैसे मैंने कहा आखिरी दिन ही आता है, तो कल ही हमको आता हुआ दिखेगा। अभी तक क्यूआईबीज ने ओनली 18 लाख 40,000 शेयर्स के लिए अप्लाई किया है, यानी आप समझ सकते हैं क्यूआईबी की तरफ से पैसा कुछ खास नहीं आया है। बट मुझे ये देखना है राइट कि तीन IPOs खुले हुए हैं, तीनों में से फर्स्ट प्रेफरेंस क्यूआईबीज की कौन सी रहती है, मतलब ज़्यादा पैसा कहाँ पे आता है, क्या नॉर्दर्न आर्क में आता है या फिर आता है Arkade Developers में, राइट। ये दो इशू में ज़्यादा पैसा आएगा क्यूआईबीज़ का, बट इनमें से किस में आता है ये देखने वाली बात होगी। देन यहाँ पर आते हैं हम दोस्तों एच एन आई कैटेगरी पे जो 52.81 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हो चुकी है। एच एन आईज ने इस इशू में 6000 करोड़ रुपए डाल दिए हैं। मतलब आप देखिए कुल मिलाकर एच एन आईज को 43 लाख शेयर्स ऑफर किए गए थे, जिसमें 22 करोड़ शेयर्स के लिए अभी तक एप्लीकेशन आ चुकी है। अगर मैं बात करता हूँ बिग एच एन आई कैटेगरी की तो देखिए 53 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हो चुकी है big H N I category. 29 lakh shares offer किए गए थे तो 15 करोड़ 36 लाख शेयर्स के लिए हमको एप्लीकेशन आता हुआ दिखा। करीबन 4041 करोड़ जो है वो आपको अभी तक बिग एच एन आई की तरफ से आता हुआ दिखा है, यानी बिग एच एन आई कैटेगरी काफ़ी शानदार इस इशू को सब्सक्राइब कर रही है। वहीं जो स्मॉल एच एन आई कैटेगरी है वो भी पीछे नहीं है, 52.48 टाइम्स यहाँ पर भी आपको सब्सक्राइब होता हुआ दिख चुका है स्मॉल एच एन आई पोर्शन। 2000 करोड़ के आसपास स्मॉल एच एन आईज ने इस इशू में दोस्तों अभी तक लगा दिए हैं, जो दिखाता क्या है कि नो डाउट रिस्पॉन्स सॉलिड है। यहाँ से कल और कितना पैसा आएगा मेरे सबसे ये एक इंटरेस्टिंग बात होगी देखना, because I think small H N I और H N I big H N I बहुत अच्छा पैसा इसमें ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है, राइट। तो और कितना पैसा आ सकता है ये देखने वाली बात होगी। वहीं जो रिटेल पोर्शन है वो भी पीछे नहीं है, 19.90 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हो चुका है। करीबन 1 करोड़ 1 लाख शेयर ऑफर किए गए थे तो 20 करोड़ 20 लाख शेयर के लिए एप्लीकेशन आ गई। रिटेल ने इस इशू में 5,300 करोड़ लगा दिया। मतलब जैसे मैं आपको कह रहा हूँ कि जितना पैसा देखिए नॉर्मली आता हुआ दिखता है ना आई पी ओज़ के अंदर, उतना तो ऑलरेडी आ चुका है, राइट। अब यहाँ से और कितना बढ़ता हुआ नजर आएगा ये भी अपने आप में एक बड़ा क्वेश्चन है जो मुझे देखना है कि कल कितना यहाँ पर रिटेल और एच एन आई का पैसा आता है, राइट। क्योंकि इससे ज़्यादा पैसा अगर आप देखेंगे मेजरली जो आई पी ओज़ ठीक होते हैं उनमें नहीं आता है। अभी हम क्या देख रहे थे रिटेल के अंदर मेजरली 3,500 करोड़ से लगाकर 5,000 करोड़ तक की रेंज में पैसा आता था, राइट। कुछ इशू बहुत ही अच्छा हो गया लाइक प्रीमियर एनर्जीज, तो वहाँ पर ज़्यादा पैसा आ गया। बट जब से बजाज हाउसिंग फाइनेंस आया है आई थिंक हर एक IPO के अंदर आपको सब्सक्रिप्शन ज़्यादा देखने को मिल रहा है जो एक्सपेक्टेशंस होती है। कुल मिलाकर दोस्तों ये जो इशू है वो 21.49 टाइम सब्सक्राइब हुआ है, करीबन 11,000 करोड़ के आसपास इस इशू में अभी तक पैसा आ चुका है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ करंट ग्रे मार्केट के बारे में, तो करंट ग्रे मार्केट में एक झटका सा लगा है। ग्रे मार्केट बहुत तेज़ी से दोस्तों इस इशू के नीचे आती हुई दिखी है, करीबन अभी करंटली चलती हुई नजर आ रही है 175। बट अगर मैं और लेटेस्ट बताऊं आपको तो कई जगह पे खबरें आ रही है 168 रुपये पे दोस्तों ग्रे मार्केट जो है वो ट्रेड कर रही है, that is close to 64%। मतलब इस IPO की ग्रे मार्केट जो है वो हमको और नीचे आती हुई दिख गई है और Arkade Developers से भी नीचे खिसक गई है इस IPO की ग्रे मार्केट। अचानक से सेलिंग प्रेशर आता हुआ नजर आया, मतलब कल 202 रुपये थी और जैसा आपको बताया था कि 80% के अबाव गई थी, बट जैसे वो हाई लगाया उसके बाद से दोस्तों ग्रे मार्केट में डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। बट अगेन मैं ये कहूँगा कि कंपनी बढ़िया है, नो डाउट दोस्तों फंडामेंटल्स पे ज़्यादा आपको यहाँ पर अब मोहर लगानी है रादर देन कि ग्रे मार्केट पे देख के लगाए, मैं हमेशा कहता हूँ। But no doubt grey market में आज तो गिरावट देखने को मिल रही है। तो दोस्तों इस Video में इतना ही था। आप लोग बताइए क्या आप लोगों का फैसला रहने वाला है इन दोनों इशू के अंदर, क्या अप्लाई कर दिया है या फिर आखिरी दिन अप्लाई करेंगे? बताइएगा जो भी आपका व्यू है कमेंट सेक्शन में। इस Video में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.